Hello friends, welcome to my new video और आप देख रहे हैं information by abhishek और मैं हूं आपका इन्फॉर्मेशन एक्सपर्ट। तो आज हम देखते हैं एक और job अपॉर्चुनिटी जो oil India limited से है, जिसमें बहुत सारी वैकेंसी हैं। तो हम जल्दी जल्दी देखेंगे कि यहाँ किस तरह की पोस्ट हैं और इन पोस्ट के लिए क्या-क्या एलिजिबल क्राइटेरिया होगा, इसकी फ़ीस और age limits and other related सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। मैं आपको मेडिकल से रिलेटेड जो वैकेंसी है केवल उन्हीं के बारे में आज मैं उनकी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं तीन नंबर पे नर्सिंग की ओपनिंग है, ये ये नर्सिंग की पोस्ट है फिफ्टीन और इसमें इन्होंने जी एन एम मांगा है और इसमें बी एस सी भी अप्लाई कर सकते हैं। जी एन एम के लिए इसमें इन्होंने तीन साल का मिनिमम एक्सपीरियंस रखा है, देन बी एस सी के लिए इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस रखा है। और आगे हम देख लेते हैं, आगे जो पोस्ट है वो है डाइटिशियन के लिए। इसमें इन्होंने BSc in food sciences and nutrition है, देन इसमें इन्होंने तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा है।
मांगा है।
छः नंबर पे आप देख पा रहे होंगे diploma in medical laboratory technician के लिए जो ओपनिंग है इसमें है चार वैकेंसी हैं और इसमें जो इन्होंने दो साल का, और इसके नीचे सात नंबर पे जो वैकेंसी है वो है दो, और ये है मेडिकल रेडियोग्राफी टेक्नोलॉजी के लिए और इसमें इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है।
वो है एक्सपीरियंस
और आप उससे नीचे देखेंगे आठ नंबर पर इसमें डिप्लोमा इन OT टेक्नोलॉजी का जो कोर्स इन्होंने किया है, इसमें इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है और इसमें जो पोस्टें हैं वो तीन पोस्टें हैं। डिप्लोमा या certificate in emergency and first aid, इसमें इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है और इसमें भी तीन ओपनिंग है। उसके नीचे हम देख लेते हैं आई इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है, इसमें भी जो ओपनिंग है वो दो ओपनिंग है।
के लिए सी
रिजर्वेशन वाइज हम पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि किस कैटेगरीज के लिए कितनी ओपनिंग है इनके पास। नीचे चलते हैं, age limit, maximum age limit भी देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू पोस्ट, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर है। मिनिमम जो एज लिमिट है फॉर ऑल कैटेगरीज वो है एटीन ईयर्स। एग्ज़ाम का जो पैटर्न होगा वो आप देख सकते हैं, ए बी सी तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ए में English language, general knowledge and awareness and question on oil India limited से रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे वो ट्वेंटी परसेंट होंगे। Reasoning, arithmetic, numerical and mental ability के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस होंगे वो सिक्सटी परसेंट होंगे।
होंगे वो।
C B T based question paper होगा ये और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे इसमें। सबसे अच्छी बात कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। टोटल ड्यूरेशन जो होगा टेस्ट का वो होगा टू आवर्स। देख लेते हैं जो लास्ट डेट है सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन की वो है ट्वेंटी फाइव टू ट्वेंटी टू यानी पच्चीस दो दो हज़ार बाईस। ये जो लिंक आप स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं इस पर जाकर आप अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं।
और किसी भी
मोड से एप्लीकेशन एक्सेप्टेबल नहीं होगी। आफ्टर रजिस्ट्रेशन आपको एक यूनिक पासवर्ड और आईडी मिलेगा, वो आपको सेफ रखना है फॉर फ्यूचर रेफरेंस।
Online application fees for general और ओबीसी कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपये ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ी अमाउंट रखा गया है और एस टी एस सी के लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि कोई भी एग्ज़ाम फ़ी नहीं है। इस वैकेंसी का pdf लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फिल करने से पहले केयरफुली सारी इंस्ट्रक्शन अच्छे से रीड कर लीजिएगा। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।